हेलो बच्चों, सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। आज क्लास 11th physics का एक टॉपिक हम लेके चल रहे हैं। आपको पढ़ के समझ में आ रहा होगा कि वेक्टर्स के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। ये आपकी क्लास 11th के यूनिट 4 का कॉन्सेप्ट है। देखिए, <clears throat> सबसे पहले हम बात करते हैं कि फिजिकल क्वांटिटीज क्या होती हैं। हमने पढ़ रखा है कि जिन क्वांटिटीज के पास कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू होती है और जिनके पास यूनिट होती है उसको हम फिजिकल क्वांटिटी कहते हैं। जैसे हम कहें कि किसी भी ऑब्जेक्ट का जो वॉल्यूम है वो 10 मीटर क्यूब होता है, ये किसी ऑब्जेक्ट का वॉल्यूम है, तो मैं कहूँगा कि जो वॉल्यूम है वो एक फिजिकल क्वांटिटी है। ठीक है, अब हम दुकान पे जाते हैं और हमको कोई चीज़ खरीदनी होती है, हमने कहा भाई हमको आलू 5 किलो दीजिए, तो उसने हमको 5 किलो दे दिया। नहीं, हमारा नॉलेज कहता है कि अगर मैं उसको 5 किलो आलू देने के लिए कहूँगा उस दुकानदार को तो मेरी बात को समझ जाएगा। ठीक, ये तो बात समझ में आ गई। हमने कहा ठीक है, हम जहाँ पर बैठे हैं, हमने कहा यहाँ से लखनऊ 60 किलोमीटर है, 60 किलोमीटर है। आपने वहाँ से स्टार्ट किया अपनी बाइक को और आप चल दिए 60 किलोमीटर, और 60 किलोमीटर चलने के बाद देखा कि वहाँ लखनऊ मिला नहीं, हरदोई मिल गया। तो आपने कहा इसका मतलब कुछ गड़बड़ है भाई, 60 किलोमीटर आपको बताया गया लेकिन आप पहुंच नहीं पाए वहां पे। मतलब हमने जो आपको बताया वो जो जानकारी दी वो अधूरी जानकारी थी। क्यों? वैल्यू तो दी हमने 60 किलोमीटर, लेकिन हमने ये नहीं बताया in which direction you have to go, कि आपको किस दिशा में जाना है। तो यानी कि कुछ क्वांटिटीज ऐसी हमको लगी कि जिनके लिए केवल 60 किलोमीटर कहना ठीक नहीं है, उसके लिए दिशा भी बतानी पड़ेगी। यानी हमने अपने नॉलेज से जाना कि कुछ क्वांटिटीज में वैल्यू से काम चल जाता है, मैग्नीट्यूड से काम चल जाता है, और कुछ क्वांटिटीज के लिए हमको वैल्यू के साथ-साथ उसकी डायरेक्शन भी बतानी पड़ती है। तो हमने फिजिकल क्वांटिटी को दो भागों में बांटा। एक पहली क्वांटिटी हमने लिखी that was scalar quantities, इसको हमने कहा स्केलर क्वांटिटीज, इसको हिंदी में हमने कहा अदिश राशियां। Those quantities which have only magnitude not no direction. Jin quantities के पास केवल मैग्नीट्यूड होता है, मापांक होता है, दिशा नहीं होती है, उनका नाम हमने क्या दिया, स्केलर क्वांटिटी। जैसे हमने कहा भाई मास होता है तो मास को बताने के लिए आपको डायरेक्शन की जरूरत नहीं है। अगर आपने कहा एक ऑब्जेक्ट की डेंसिटी 70 मीटर क्यूब, केजी पर मीटर क्यूब है, तो आपको डेंसिटी बताने के लिए डायरेक्शन की जरूरत नहीं है। डेंसिटी, घनत्व जिसे कहते हैं। आपको मान लिया स्पीड बतानी है, तो स्पीड बताने के लिए क्या होता है, आपको डिस्टेंस बतानी है। तो ये चीजें आपने बताई जिन लोगों को, वो आप मास आपने 5 केजी का वो समझ गए पूरी बात, आपको इसके बाद बताने की जरूरत नहीं है। तो आपने अपने नॉलेज से जाना कि वे क्वांटिटीज, ये वे क्वांटिटीज हैं जिनको बताने के लिए हमको डायरेक्शन की जरूरत नहीं पड़ती है। तो आप कहेंगे those physical quantities which have only magnitude no direction is known as scalar quantities. इसके बाद जो हम 60 किलोमीटर की बात कर रहे थे, हमने पोजीशन बताई थी आपको एक प्लेस की, लखनऊ की पोजीशन बताई थी, लेकिन हमने ये नहीं बताया था कि कहां से मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, या कहां से मैं आपको बता रहा हूं। तो that was incomplete information. तो that quantity is known as vector quantities, सदिश राशियां वो कहलाती हैं। यानी वे क्वांटिटीज, वे फिजिकल क्वांटिटीज जिनके पास magnitude as well as direction, which have magnitude as well as direction, that is known as vector quantities. जैसे डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट कैसी क्वांटिटी है जिसको कि विस्थापन कहते हैं, ये आपकी वेक्टर क्वांटिटी है, क्योंकि हमको डिस्प्लेसमेंट में बताना पड़ता है कि बॉडी कहां से चली है और कहां पे जाके रुकी है, क्योंकि प्रारंभिक पोजीशन जो होती है, जो इनिशियल पोजीशन होती है और फाइनल पोजीशन जो होती है, उनके बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आपको बतानी पड़ती है डिस्प्लेसमेंट। जैसे हमने कहा फोर्स, तो फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, हमको फोर्स की डायरेक्शन बतानी पड़ेगी कि फोर्स किस डायरेक्शन में लग रहा है। या मैंने वेलोसिटी बताई, वेग, ये कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है। तो ये वे क्वांटिटीज हैं जो जिनको बताने के लिए आपको मैग्नीट्यूड भी बताना पड़ेगा और उसके साथ साथ उसकी डायरेक्शन भी बतानी पड़ेगी, ठीक है। एक प्रकार की और क्वांटिटीज होती हैं, उनको आपसे फिलहाल मतलब नहीं है, मैं बता देता हूं आपको। टेंसर quantities होती है। टेंसर quantities, इसको हिंदी में प्रदिश राशियां कहते हैं। ये आपको जनरली वर्ड नहीं मिलेगा। टेंसर एनालिसिस आपको मैथमेटिक्स में बहुत बड़े क्लासेस में, पोस्ट ग्रेजुएशन के क्लासेस में पढ़ाई जाएगी, वहां हल्का फुल्का इसको बताया गया, लेकिन दूसरी तरीके से बताया गया है। देखिए ये प्रदिश राशियां होती क्या है, जरा समझने की कोशिश करिए। जैसे आपने एक बैलून लिया, एक गुब्बारा लिया, उसमें हवा भर ली, उसमें पानी भर लिया आपने, वो सब बैलून था, उसमें पानी भर लिया।
तो वो जो पानी होगा या जो हवा होगी वो उस बैलून पे फोर्स लगा रही होगी, प्रेशर लगा रही होगी। तो हमने कहा प्रेशर की एक डायरेक्शन होती है तो वो सदिश राशि कहलाती है। प्रेशर सदिश राशि में आती है, प्रेशर जो है वो सदिश राशि में आती है। इसका मतलब इसकी दिशा होगी। मतलब ये तो क्लियर हो गया कि जो डायरेक्शन उसके प्रेशर की होगी, अगर उस जगह पे उस बैलून में छेद कर दिया जाए तो वहां से पानी निकलना शुरू हो जाएगा। आपने क्या किया, बैलून में एक जगह छोटा सा छेद कर दिया और वहां से पानी निकलना शुरू हो गया। हमने सम, हम समझ गए कि ये जहां से पानी, जिस दिशा में पानी निकल रहा है, that is the direction of pressure, वही प्रेशर की डायरेक्शन है। ठीक है। अच्छा, मैंने एक जगह और छेद कर दिया तो पानी वहां से भी निकलना शुरू कर दिया, एक जगह और छेद कर दिया, जहां जहां छेद कर रहे हैं वो हर तरफ से पानी निकल रहा है। तो वही प्रेशर की कितनी डायरेक्शंस है? तो pressure in that case, in that case, उस केस में प्रेशर के पास बहुत सारी डायरेक्शन थी, तो that is known as tensor quantities having more than one direction, यानी ऐसी क्वांटिटीज जिसके पास एक से अधिक डायरेक्शन हो, मोर देन वन डायरेक्शन, उनको हम टेंसर क्वांटिटीज कहते हैं। एक्चुअली वो, वो वेक्टर क्वांटिटीज ही होती हैं, लेकिन उस केस में वहां पर उनका एक स्पेशल नाम दे दिया जाता है कि that is tensor quantities. तो ये तो आपका हुआ कि स्केलर क्वांटिटीज क्या होती हैं और वेक्टर क्वांटिटीज क्या होती है। इससे आपको मतलब नहीं है, अगर आपसे कोई पूछेगा तो इसको आप नहीं बताएंगे, आपकी जानकारी के लिए मैंने बताया है। इसके बाद वेक्टर्स के टाइप्स कितने होते हैं, वेक्टर को एक्चुअली में कितने तरीके से या कितने प्रकार में बांटा गया है। अब चूंकि ये चैप्टर वेक्टर का है, हमको यहां स्केलर से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि स्केलर में केवल वैल्यू होती है। वेक्टर के टाइप्स दो प्रकार के वेक्टर होते हैं, एक पोलर वेक्टर होता है। अब अगली बात मैं करने जा रहा हूं types of vector, types of vectors, vector के प्रकार। जहां पर बहुत सिंपल उसकी हिंदी होती है, वहां मैं हिंदी नहीं लिख रहा हूं, जनरली मैं दोनों लैंग्वेज में इसको बताऊंगा, इसलिए दिक्कत नहीं आएगी हिंदी मीडियम वालों को, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। वेक्टर के प्रकार, वेक्टर एक्चुअली में दो भागों में बांटे गए हैं। नंबर एक होता है पोलर वेक्टर, पोलर वेक्टर इसको कहते हैं ध्रुवीय वेक्टर। पोलर वेक्टर को कहा जाता है ध्रुवीय वेक्टर। ऐसे वेक्टर जिनका एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है, यानी vector which are having, which have one starting point, मतलब vector having a starting point, vector having starting point, जिसके पास एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है, एंड या कह सकते हैं are point of application, point of एप्लीकेशन, जिनके पास एक इनिशियल पॉइंट होता है, उसको हम कहते हैं ध्रुवीय वेक्टर या पोलर वेक्टर। जैसे आपने किसी बॉडी पे फोर्स लगाया तो आपको बताना पड़ेगा ना कि किस बॉडी पे फोर्स लगाया। आपने उस बॉडी पे फोर्स इस प्रकार से जो है पुश किया होगा ना, उसको छुआ होगा ना, तो वहां से फोर्स स्टार्ट हुआ होगा। तो that force is having starting point. तो फोर्स कैसा वेक्टर है? एक्चुअली में फोर्स एक पोलर वेक्टर है, एक ध्रुवीय वेक्टर है, ठीक है। इसी प्रकार से दूसरा होता है आपका, जैसे डिस्प्लेसमेंट हुआ, विस्थापन हुआ, तो कोई बॉडी कहीं से चलना शुरू हुई होगी ना, जो बॉडी डिस्प्लेस हुई होगी उसका एक इनिशियल पॉइंट रहा होगा, वहां से चलना उसने शुरू किया होगा। तो डिस्प्लेसमेंट कैसा वेक्टर है? पोलर वेक्टर है, ध्रुवीय वेक्टर है। दूसरा होता है नॉन पोलर वेक्टर नहीं कहेंगे उसको, उसको axial Vector कहा जाता है। axial Vector या अक्षीय सदिश, axial Vector, axial Vector कहते हैं, या इसको हम अक्षीय सदिश कहते हैं, अक्षीय सदिश कहते हैं। एक वेक्टर जो रोटेशनल इफेक्ट जो क्रिएट करे, अ वेक्टर विच रिप्रेजेंट या विच रिप्रेजेंट रोटेशनल इफेक्ट, जिसमें हैविंग रोटेशनल इफेक्ट, जिसके पास रोटेशनल इफेक्ट हो, रोटेशनल इफेक्ट हो यानी जिसमें घूर्णन का इफेक्ट हो, उसको हम कहते हैं axial Vector. जैसे एंगुलर वेलोसिटी, एंगुलर वेलोसिटी, जो 11th की Physics अभी पढ़ रहे हैं उन्होंने अभी एंगुलर वेलोसिटी नहीं पढ़ी है, वो आगे चैप्टर में एक आध चैप्टर बाद है एंगुलर वेलोसिटी। इसको कहते हैं कोणीय वेग, कोणीय वेग। ये कैसा वेक्टर है? ये आपका axial Vector है, या एंगुलर एक्सेलरेशन या एंगुलर मोमेंटम, कोणीय संवेग कहते हैं इसको। ये कैसा है? इसमें रोटेशनल इफेक्ट होता है, यानी जब बॉडी किसी एक्सिस के चारों ओर रोटेट होती है तो वो आपका axial Vector होता है। अब उसकी डायरेक्शन क्या होती है जरा समझिएगा। उसकी डायरेक्शन डिपेंड करती है कि आपकी बॉडी क्लॉकवाइज घूम रही है, एंटी क्लॉकवाइज घूम रही है। देखिए अगर बॉडी ऐसे घूम रही है, ये आपका राइट हैंड है, आपका उधर वाला राइट हैंड होगा, मेरा इधर वाला राइट हैंड है, ये आपका राइट हैंड है। अगर बॉडी ऐसे घूम रही है, ये जो अंगूठा होता है ना, ये आपका एंगुलर वेक्टर बताता है। अगर बॉडी ऐसे है, उसकी एंगुलर वेलोसिटी चाहिए, तो एंगुलर वेलोसिटी कहां पर होगी, उसके एक्सिस पर होगी। जैसे साइकिल का धुरा होता है ना, साइकिल का पहिया होता है, तो बी सेंटर पे घूमता है, ऐसे ऐसे घूमता है ना। अगर इस पहिए को ऐसे कर दीजिए और पहिए को ऐसे घुमाइए, अगर पहिया ऐसे घूम रहा है तो एंगुलर डायरेक्शन ये होगी, अगर पहिया ऐसे घूम रहा है तो जिधर आपका अंगूठा होगा वो उस वेक्टर की डायरेक्शन होगी, ठीक है। यहां पर जो आपका पोलर वेक्टर है उसमें तो आप एक डायग्राम ऐसे बना दोगे, ये डायग्राम बना, बना दोगे कि यहां से वेक्टर शुरू हुआ होगा, ठीक है। लेकिन एंगुलर में क्या करोगे, देखिए एंगुलर में बॉडी मान लिया ऐसे रोटेट हो रही है, ठीक है। अगर बॉडी इस प्रकार से रोटेट हो रही हो, कौन सा वाइज है ये, एंटी क्लॉकवाइज। अगर एंटी क्लॉकवाइज हो रही है ऐसे, ठीक है, तो ये जो अंगूठा आपका है वो डायरेक्शन बताएगा वेक्टर का, तो वेक्टर का ये डायरेक्शन होगा, ऐसे वेक्टर होगा, ठीक है। अगर यही बॉडी आपकी मान लिया ऐसे घूम रही हो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो अब आपकी बॉडी ऐसे घूम रही है ना, अंगूठा आपका नीचे की तरफ है, तो ये एंगुलर डायरेक्शन आपकी होगी, ये वेक्टर का एरो नीचे की ओर लगेगा। तो ये दो प्रकार के वेक्टर होते हैं, पोलर वेक्टर और axial Vector. एक्चुअली जब आपको types of Vectors आते हैं तो आप उसमें लिखते हो इक्वल वेक्टर, जीरो वेक्टर, वो types of Vectors नहीं होते हैं, वो आपके वेक्टर के क्लासिफिकेशन है, उस वेक्टर के अलग-अलग नाम है। वेक्टर दो होते हैं जिनका एक इनिशियल पॉइंट होता है, स्टार्टिंग पॉइंट होता है, वो आपका पोलर वेक्टर होता है, ध्रुवीय वेक्टर होता है, और जो एक्सियल होता है जहां पर बॉडी रोटेट करती है इसी एक्सिस के चारों ओर, वहां पर आपका axial Vector होता है, ठीक है। ये दो प्रकार के वेक्टर होते हैं। अब हम वेक्टर को क्लासीफाई करने जा रहे हैं। यहां पर टॉर्क भी हो सकता है, एक और एग्जांपल इसका हो सकता है टॉर्क, जिसको कि आघूर्ण कहते हैं। तो आघूर्ण क्या होता है, ये आपका axial Vector है, किसी बॉडी के किसी एक्सिस के चारों ओर बॉडी ऐसे घूमती है, ठीक है, तो इसका नाम क्या दिया गया है, axial Vector, ठीक है। तो ये आपके है, ये वेक्टर ही। अगर आपको एग्जाम्पल ऑफ वेक्टर कहा जाएगा तो एंगुलर मोमेंटम भी वेक्टर में आएगा, एंगुलर वेलोसिटी भी वेक्टर में आएगा, टॉर्क भी वेक्टर में आएगा, डिस्प्लेसमेंट भी आएगा, फोर्स भी आएगा। लेकिन अगर उसको भी बाइफर्केट करने के लिए कह दिया जाए कि वेक्टर है तो कैसा वेक्टर है, तो फिर axial Vector और polar Vector में आप इसको एक्सप्लेन करेंगे। अब हम Vectors के अलग-अलग नाम है उसको क्लासिफाई करते हैं, classification of Vectors. ये बहुत ही इंट्रोडक्टरी क्लास है, Vectors के बारे में थोड़ा इंट्रोडक्शन है, बहुत डिटेल में पढ़ लीजिएगा। कभी-कभी बहुत जो अंडरस्टैंडिंग टाइप वाले क्वेश्चंस होते हैं किसी कंपटीशन में, खासतौर से नीट वगैरह में, वहां पर ये फंसा देते हैं ऐसे, क्योंकि आपको क्या होगा कि हर क्वेश्चन का आंसर एक जैसा लगेगा कि जो चार ऑप्शन दिए हैं उन्होंने आंसर के, वो चारों सही है। अब बात करते हैं classification of Vectors.
Classification of vectors. Vectors का हम वर्गीकरण करने जा रहे हैं। ये पोलर भी हो सकते हैं, ये एक्सियल भी हो सकते हैं, दोनों हो सकते हैं, लेकिन उनके अलग-अलग नाम हैं। पहला आता है, हम बात करेंगे इक्वल वेक्टर। इक्वल Vectors, समान वेक्टर, समान सदिश। हिंदी, हिंदी में भी आप वेक्टर लिख सकते हो, सदिश लिख दो या वेक्टर लिख दो। देखिए इक्वल Vectors क्या होता है। अच्छा, वेक्टर को डिनोट कैसे करेंगे? वेक्टर एक एरो के द्वारा डिनोट किया जाता है। एरो की जो लंबाई होती है वो वेक्टर का मैग्नीट्यूड होता है, और एरो का जो एरो हेड होता है ये उसकी डायरेक्शन बताता है। मान लिया ईस्ट डायरेक्शन में, पूरब दिशा में कोई बॉडी 5 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से जा रही है, तो मैं क्या मानूँगा कि 1 मीटर पर सेकंड को मैं मान लेता हूँ 1 सेंटीमीटर। तो हम ईस्ट डायरेक्शन में 5 सेंटीमीटर की एक लाइन खींच देंगे, तो जो इसकी लंबाई होगी that will tell you the magnitude of the vector, वो उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड बताएगी, और जो इसकी डायरेक्शन होगी, जो एरो लगा होगा, वो उसकी डायरेक्शन को बताएगा। ठीक है, इसको बनाएँगे कैसे? हम इसका नाम कुछ देंगे और इसके ऊपर हम वेक्टर दिखा देंगे। देखिए इसके ऊपर जो वेक्टर दिखाया जाता है वो वेक्टर क्वांटिटी होता है, वो डायरेक्शन नहीं बताता है। कि मान लिया कोई वेक्टर आपको ऐसे दिया जाए और आपने बी लिखा है तो आप बी के ऊपर ऐसा मत बनाइएगा, ये नहीं होता है। अब अगर ऐसे बनाओगे तो अब ये बताओ, अगर मैंने आपको वेक्टर ऐसे दे दिया और उसका नाम ऐसे लिखोगे तो क्या उसमें ऐसे बनाओगे तो दिक्कत हो जाएगी ना। तो वेक्टर को बनाने का तरीका ये होता है कि एक लाइन खींच के उसमें एरो बना दीजिए। ठीक है, बहुत सारी पुराने बुक्स में क्या होता था कि वो किसी भी वेक्टर को जब रिप्रेजेंट करते थे तो डार्क में बना देते थे, वेक्टर को डार्क कर दिया, एरो नहीं बनाया उन्होंने। लेकिन एक कंफ्यूजन की स्थिति होती है कि जिसको हम डार्क समझ रहे हैं हो सकता है आप उसको लाइट समझ रहे हो, चश्मे में दिक्कत हो, तो इसलिए बाद में एरो बनाना शुरू किया। शुरुआती दौर में क्या था, वो वेक्टर को एक डार्क बनाते थे, जैसे स्केलर बनाना है तो लाइट बना दिया और वेक्टर बनाना था इसी को उन्होंने डार्क कर दिया, ये वेक्टर क्वालिटी है। तो इसको लिखने में दिक्कत होती है, भाई हम कॉपी में कैसे डार्क करेंगे, डार्क करते जाएँगे तो कॉपी फट जाएगी वहां पर। तो इस प्रकार से वेक्टर को रिप्रेजेंट किया जाता है। ठीक है, अब बात करने जा रहे हैं इक्वल Vectors. देखिए इक्वल बहुत अजीब अजीब नाम यहां पर आएँगे, उन नामों को याद रखिएगा। इक्वल वेक्टर का मतलब होता है जिनका सेम मैग्नीट्यूड हो, same magnitude and same direction, यानी जिनका मैग्नीट्यूड भी सेम हो और जिनका डायरेक्शन भी सेम हो, उनका नाम है इक्वल वेक्टर। जैसे हमने एक वेक्टर ये बनाया और दूसरा वेक्टर ऐसे ही बना दिया बी, ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, दोनों की लंबाई सेम करी, दोनों की डायरेक्शन सेम करी, तो हमने कहा vector A is equal to vector B. तो ये हो गए आपके इक्वल वेक्टर। दूसरा होता है अपोजिट वेक्टर, बहुत सारे नाम हैं, ध्यान रखिएगा। अपोजिट वेक्टर या इसको नेगेटिव वेक्टर भी कहते हैं, नेगेटिव Vectors, विपरीत या ऋणात्मक सदिश कहते हैं, विपरीत कहें या ऋणात्मक सदिश कहें, ऋणात्मक सदिश कहें। अगर दो वेक्टर ऐसे हैं जिनका मैग्नीट्यूड तो सेम है, मतलब एक वेक्टर ये मान लिया P है और उसी के बराबर का वेक्टर Q है, लेकिन दोनों की जो डायरेक्शन है वो अपोजिट है, P और Q की दिशा अपोजिट है, तो हम कहेंगे P is equal to Q, लेकिन माइनस में है इसलिए माइनस Q लिखा जाता है। यानी इनका मैग्नीट्यूड तो समान है, equal magnitude but opposite direction, यानी यहां पर same magnitude and same direction, यहां same magnitude but opposite direction. तो ये आपका हो गया अपोजिट Vectors. ठीक है, बहुत सारे नाम हैं, इन्हें आप नोट करके लर्न भी करना पड़ेगा, ध्यान से इसको डायग्राम को भी सीखना पड़ेगा। इसके बाद नेक्स्ट है collinear vector. Collinear, coplanar, coinitial, coterminous, बहुत सारे नाम है। कोलिनियर वेक्टर, समरेखीय सदिश। नेक्स्ट नंबर है इसका थर्ड, कोलिनियर वेक्टर, समरेखीय सदिश, समरेखीय सदिश। देखिए, एक vector which either act along the same line और सेम पैरेलल, या तो एक लाइन पे ही वो काम करे। जैसे मान लिया एक वेक्टर ये ए है और एक वेक्टर ये बी है, इसको भी कोलिनियर कहते हैं। ए और बी ये भी कोलिनियर है। या एक वेक्टर ये ए है और इसी के जिस पॉइंट पे काम कर रहा है इसी में एक अपोजिट वेक्टर बी काम कर रहा है, इधर ए काम कर रहा है, इधर बी काम कर रहा है, तो इसको भी हम कोलिनियर कहेंगे। या एक वेक्टर ये ए ऐसे काम कर रहा है, <coughs> इसकी मैग्नीट्यूड सेम मतलब अलग अलग हो सकता है, ऐसा नहीं कि सेम होगा, इसका जो मैग्नीट्यूड है, जो परिमाण है वो अलग अलग हो सकता है। ये वेक्टर ए है और ये वेक्टर बी है, ये भी कोलिनियर है, इनको कोलिनियर कहा जाता है। लेकिन इनमें थोड़ा सा अंतर है, ये लाइक पैरेलल्स होते हैं, एक ही डायरेक्शन में है, ये अनलाइक पैरेलल्स है, मतलब पैरेलल होने चाहिए, ये लाइक पैरेलल्स हैं, और ये अनलाइक पैरेलल्स हैं, तो ये कोलिनियर कहलाते हैं। अब आप कहेंगे साहब एक लाइन में तो है नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर एक वेक्टर ये ए है और दूसरा वेक्टर ये बी है तो ऐसा भी हो सकता है, ये कोलिनियर है, ये भी कोलिनियर कहलाएंगे, तो ये कोलिनियर Vectors कहलाते हैं। इसका नेक्स्ट पॉइंट है that is co initial vector. Co initial vector, initial का मतलब होता है प्रारंभिक बिंदु। तो आपको नाम से लग रहा है कि जिस वेक्टर का इनिशियल पॉइंट सेम हो, स्टार्टिंग पॉइंट सेम हो, को इनिशियल वेक्टर। चौथा पॉइंट है को इनिशियल वेक्टर, सह प्रारंभिक, सह माने एक साथ और प्रारंभिक मतलब स्टार्ट करने वाले, सह प्रारंभिक सदिश। को इनिशियल वेक्टर का मतलब होता है have the same initial point, यानी अगर हम इसकी डेफिनेशन देना चाहें तो आप कहेंगे vectors have the same initial point, same initial point. जिस वेक्टर का इनिशियल पॉइंट सेम होता है, इनिशियल मतलब स्टार्टिंग पॉइंट सेम होता है। मान लिया एक वेक्टर ये ए है, ये पॉइंट यहां से स्टार्ट हुआ है, यहीं से दूसरा वेक्टर स्टार्ट होता है, यहीं से तीसरा वेक्टर स्टार्ट होता है, ये ए है, ये बी है, ये सी है, तो ये आपके सब एक ही पॉइंट से स्टार्ट हुए हैं, इसलिए इनको क्या कहा जाएगा, को इनिशियल वेक्टर कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है को टर्मिनस वेक्टर। अगला है को टर्मिनस Vectors. टर्मिनस का मतलब होता है जहां जो चीज खत्म हो, फिनिश हो रही हो, यानी having the same terminal point. अगर हम लिखें vectors have same terminal points, same terminal point का मतलब होता है एंड पॉइंट, अंत बिंदु, सेम टर्मिनल पॉइंट। जैसे एक वेक्टर ये है ए, यहां पे आके मिला, दूसरा वेक्टर बी है यहीं पे आके मिला, तीसरा वेक्टर सी है यहीं पे आके मिला, तो तीनों वेक्टर एक ही पॉइंट पे आके मिले, तो इसलिए इसको कहा जाता है को टर्मिनस वेक्टर। ठीक है, इसके बाद आता है को प्लेनर वेक्टर। नाम से लग रहा है जो एक प्लेन में हो, coplanar vectors, vectors in the same plane. मतलब हमने एक कॉपी का पेज ले लिया, ये एक प्लेन ले लिया, एक कॉपी का पेज है, इसमें वेक्टर हमने ये दिखा दिया, ये वेक्टर बी दिखा दिया, ये वेक्टर सी दिखा दिया, ये वेक्टर डी दिखा, कहीं भी दिखा दिया, डायरेक्शन कोई भी दे दिया, ये वेक्टर ए दिखाया, ये हमने बी दिखाया, ये हमने सी दिखाया, ये हमने डी दिखाया। तो हमने चूंकि एक ही पेज पे दिखाया है, एक ही प्लेन पे दिखाया है, तो इसको कहा जाता है को प्लेनर Vectors. ठीक है, इसके बाद एक वेक्टर का मॉडुलस आता है। अगला है modulus of vector. Modulus of vectors, नाम से लग रहा है वेक्टर क्वांटिटी की लेंथ, यानी वेक्टर की लेंथ या मैग्नीट्यूड, लेंथ ऑफ वेक्टर, इसको हिंदी में मापांक कहते हैं, ठीक है। लेंथ ऑफ वेक्टर कहें हम, लेंथ ऑफ वेक्टर या magnitude of vector, magnitude of vector, इसको कहते हैं हम मॉडुलस ऑफ वेक्टर। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे कोई बॉडी है वो 5 मीटर पर सेकेंड की रफ्तार से, वेलोसिटी से ईस्ट डायरेक्शन में जा रही है, तो ईस्ट डायरेक्शन तो उसकी डायरेक्शन को बताता है, लेकिन जो 5 वैल्यू हमने बताई है वो आपका क्या है, वो मॉडुलस है। तो लिखते कैसे हैं, किसी वेक्टर क्वांटिटी जो होता है, वेक्टर क्वांटिटी, उस पर इस प्रकार से दो स्ट्रेट लाइन खींच दीजिए, ये मॉडुलस होता है। या सिंपल भाषा में हम इसको ए लिख देते हैं, उस वेक्टर नहीं चढ़ाते। लेकिन इसको, इसको लिखने में एक कंफ्यूजन, ठीक है, हमने ए लिख दिया, उस पर वेक्टर नहीं चढ़ाया, इससे यह सिद्ध नहीं हो रहा है कि यह वेक्टर क्वांटिटी है जिसका मैग्नीट्यूड हम निकाल रहे हैं। हो सकता है यह चीज मास ऑफ अ बॉडी हो, ठीक है, तो ऐसे लिखा तो जाता है, लेकिन ये कंफ्यूजन की स्थिति होती है कि ये जो क्वांटिटी लिखी है ये वेक्टर है, ये नहीं रिप्रेजेंट होता है कि वेक्टर का मॉडुलस निकाल रहे हैं, तो इसलिए ज्यादातर ये लिखा जाता है मॉडुलस ऑफ द वेक्टर। इसके बाद आता है यूनिट वेक्टर, जिसको कि हम हीरो ऑफ द वेक्टर कह सकते हैं। वो वेक्टर का हीरो होता है, मतलब वेक्टर का जो एक प्राण है वो आपका यूनिट वेक्टर है, वही वेक्टर को टिकटॉक करता है, घुमाता फिराता रहता है। देखिए यूनिट वेक्टर क्या होता है, पॉइंट नंबर 8 है आपका, तो नंबरिंग कर रहे हैं इसलिए हम डाल रहे हैं इसमें। यूनिट वेक्टर इकाई सदिश, इकाई सदिश, इसको कभी भी आइडेंटिटी वेक्टर भी कहते हैं, लेकिन ज्यादा यूनिट वेक्टर है। नाम से लग रहा है इकाई, यूनिट माने वन, वेक्टर है हुज मैग्नीट्यूड इज यूनिटी, यानी वेक्टर हुज मैग्नीट्यूड, जिसका जो मापांक होता है, मैग्नीट्यूड इज यूनिटी, जिसका इज कॉल्ड यूनिट वेक्टर। वो वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड यूनिटी होता है, जिसका, जिसकी वैल्यू, जिसका मॉडुलस वैल्यू 1 होती है, उसको हम कहते हैं यूनिट वेक्टर। इसको डिनोट कैसे करते हैं? It is denoted by, जो वेक्टर होता है उस पर कैप लगा देते हैं ऐसे, ए कैप, और उसको देते कैसे हैं, गिवन बाय, जो इसका फार्मूला होता है उसको क्या लिखते हैं, <clears throat> किसी वेक्टर क्वांटिटी को अगर उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दिया जाए तो आपको मिल जाता है unit vector. A cap is equal to vector A upon mod of A. किसी वेक्टर क्वांटिटी को अगर उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दिया जाए तो क्या मिल जाता है, यूनिट वेक्टर। अभी हमने कहा यूनिट वेक्टर का मतलब क्या होता है, एक सेकेंड, ओके, हमने कहा यूनिट वेक्टर का मतलब होता है जिसका मैग्नीट्यूड यूनिटी हो, जिसकी वैल्यू यूनिटी हो। अब जरा इसकी वैल्यू निकालो। देखो अगर मैं, हमने कहा कि भाई इसको कैसे लिखेंगे, vector A divided by magnitude of A. अगर मैं इन दोनों पे मॉड चढ़ा दूं तो इधर देखिए मॉड ऊपर भी चढ़ेगा, मॉड नीचे भी चढ़ेगा, तो ये मॉड ऊपर चढ़ गया, अब नीचे तो मॉड ऑलरेडी लगा है ना, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, वन आएगी। तो अभी वही तो डेफिनेशन दे रहे हैं कि जिसका मैग्नीट्यूड यूनिटी हो, वन हो, उसको हम यूनिट वेक्टर कहते हैं। ठीक है, एक होता है orthogonal unit vector. Orthogonal unit vector लंब कोणीय एकांक सदिश, इसको इकाई सदिश कहते हैं, या इसका एक और नाम होता है एकांक सदिश, एकांक वर्ड भी यूज करते हैं। ठीक है, अगला है orthogonal unit vector. Orthogonal unit vector, इसका हिंदी में कहते हैं लंब कोणीय एकांक सदिश, लंब कोणीय एकांक सदिश या इकाई सदिश, एकांक सदिश। जरा समझने की कोशिश करिएगा। देखिए आप जानते हैं एक्स वाई जेड ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं और परपेंडिकुलर को ही आर्थोगोनल कहते हैं। ठीक है, इसका मतलब ये एक्स वाई जेड के बारे में बात कर रहे हैं, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है, ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। ये एक्स है, ये वाई है, ठीक है, और या ये वाई है और ये जेड है, एक्स वाई जेड ये परपेंडिकुलर होते हैं। तो एक्स के अलोंग जो यूनिट वेक्टर होता है उसको कहते हैं आई कैप, आई लिखते हैं। वाई के अलोंग जो होता है उसको कहते हैं जे कैप, और जेड के अलोंग होता है उसको कहते हैं के कैप। तो जो आर्थोगोनल ये वेक्टर्स हैं वो क्या है, I cap, J cap, K cap. इनका मैग्नीट्यूड क्या होगा, यूनिट होगा। जहां पर मॉड आई आएगा या मॉड जे आएगा या मॉड के आएगा, क्या लिखा जाएगा, वन लिखा जाएगा। ठीक है, अब जरा एक बहुत अच्छी बात देखिएगा, बहुत ध्यान से समझिएगा, मैं कुछ बताना चाहता हूं। देखिए हमने कहा यूनिट वेक्टर को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, आपने कहा वेक्टर को उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दो, यही तो आपने कहा।
ठीक है, जरा इसका मल्टी क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो वेक्टर ए क्या होगा, mod of vector into A cap, यानी ये इधर जाएगा और ए कैप से मल्टीप्लाई हो जाएगा। जरा सावधान, हमने किसी मैग्नीट्यूड को, हमने किसी मैग्नीट्यूड को, किसी मापांक को उसके यूनिट वेक्टर से, इकाई सदिश से मल्टीप्लाई किया तो आपको वेक्टर मिल गया। किसी मैग्नीट्यूड को उसके यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई किया तो वेक्टर बन गया। जरा गौर फरमाइएगा, देखो हम कुछ बताना चाहते हैं क्योंकि ये मैथमेटिक्स में बहुत यूज आता है। देखो ये एक्स एक्सिस है, ठीक है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है। एक्स के अलोंग जो यूनिट वेक्टर होता है वो आई कैप होता है, वाई के अलोंग जे कैप होता है और जेड के अलोंग के कैप होता है। हमने कहा कोई बॉडी है जो 4 मीटर पर सेकेंड की, की वेलोसिटी से एक्स के अलोंग जा रही है, एक्स के अलोंग जा रही है 4 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से, तो एक्चुअली में 4 मीटर पर सेकेंड क्या चीज है? आप कहेंगे 4 जो है उस वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड है, 4 जो है वो उस वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड है। अब चूंकि वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है, वो एक सदिश राशि है, तो उसको वेक्टर में कैसे कन्वर्ट करें? तो हमने कहा किसी मैग्नीट्यूड को उस डायरेक्शन के यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर दो। देखिए ध्यान से, ये एक्स के अलोंग बॉडी जा रही है और एक्स के अलोंग जो यूनिट वेक्टर है वो आई कैप है, तो अगर 4 का मल्टीप्लाई हम आई कैप से कर देंगे तो आपको वेलोसिटी वेक्टर मिल जाएगा। बात समझ में आ गई, ठीक है ना, कि किसी मैग्नीट्यूड को अगर उस डायरेक्शन के यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो आपको वेक्टर क्वांटिटी मिल जाती है। जैसे अगर किसी बॉडी पे फोर्स लगा दीजिए 5 न्यूटन का, और फोर्स की जो डायरेक्शन हो वो जेड एक्सिस के अलोंग हो, और आप कहेंगे भाई 5 न्यूटन क्या है, तो आप कहेंगे 5 is the magnitude of force, 5 जो है वो उस फोर्स का मैग्नीट्यूड है। <coughs> हमने कहा उसको वेक्टर क्वांटिटी में चेंज करो, तो आप 5 को के से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको फोर्स वेक्टर मिल जाएगा। तो ये कन्वर्ट करने का तरीका है किसी मैग्नीट्यूड को वेक्टर में। तो ये हो गया आपका आर्थोगोनल। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, टेंथ पॉइंट, ये वेक्टर का इंट्रोडक्शन है, इंट्रोडक्टरी पार्ट है। इसके बाद आपको वेक्टर मैथमेटिक्स में इधर कहीं नहीं मिलेगा, इंटर में मैथमेटिक्स में आपको ये वेक्टर कॉन्सेप्ट मिलेगा। फिर आपको वहां टीचर बताएंगे कि आपने फिजिक्स 11th में पढ़ा होगा, तो काफी कुछ यहां से आपको हेल्प मिल जाएगी। इसके बाद आता है नल वेक्टर। अगला पॉइंट है आपका नल वेक्टर।
नल वेक्टर या इसको जीरो वेक्टर भी कहते हैं। जीरो वेक्टर शून्य सदिश, शून्य सदिश नाम से लग रहा है जिसका magnitude zero, whose magnitude is zero, whose magnitude is zero. अब आप कहेंगे साहब जब मैग्नीट्यूड जीरो है तो उसका मतलब क्या है? कोई मतलब तो है नहीं। मतलब है भाई, जैसे डिस्प्लेसमेंट के बारे में बात करते हैं, विस्थापन के बारे में बात करते हैं, तो डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है कि बॉडी ए पॉइंट से चली और बी तक गई, एरो ना बनाइए, बी से गई सी तक गई और सी से फिर वापस ए पे आ गई। हमने कहा ए से इधर गई, फिर इधर गई, फिर यहां लौट के आ गई। हमने कहा डिस्प्लेसमेंट क्या है, तो आप डिस्प्लेसमेंट की जो बताते हैं डेफिनेशन, वो आप कहते हैं इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच में जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होती है उसको हम डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। अब चूंकि इनिशियल पॉइंट भी ए था और बॉडी लौट के फिर ए पॉइंट पे आ गई, तो इसका डिस्प्लेसमेंट हो गया ए ए। इसका जो डिस्प्लेसमेंट है इस बॉडी का डिस्प्लेसमेंट है, जो विस्थापन है वो है ए ए। ए से ए के बीच की दूरी जीरो है, तो जब जीरो लिखेंगे और आप कह रहे हो zero is a vector, displacement is a vector quantity, तो जीरो को भी वेक्टर में लिखना पड़ेगा ना, इसलिए जीरो वेक्टर का कॉन्सेप्ट बताना जरूरी है। तो ये आपका नल वेक्टर है। इसके बाद आता है फिक्स्ड और लोकलाइज्ड वेक्टर। अगला है फिक्स्ड और लोकलाइज्ड वेक्टर। नेक्स्ट पॉइंट है फिक्स्ड और लोकलाइज्ड वेक्टर, हिंदी में कहते हैं स्थानीय या नियत वेक्टर, स्थानीय या नियत सदिश, नियत सदिश, सदिश लिख लीजिएगा। नाम से लग रहा है जिसका इनिशियल पॉइंट फिक्स हो, a vector whose initial point is fix, initial मतलब प्रारंभिक बिंदु उसका, इनिशियल पॉइंट इज फिक्स्ड, जिसका इनिशियल पॉइंट फिक्स हो उसको कहते हैं लोकलाइज्ड वेक्टर। भाई ऐसे होता नहीं कहीं आप रहते हैं और वहां कहते हैं मैं यहां लोकल का रहने वाला हूं, समझ लेना, तो लोकल का रहने वाला हूं मतलब आपका वहां पर पोजीशन फिक्स है इनिशियल, कहां पे आप रहते हो, ठीक है। बाहर का कहीं व्यक्ति है, आज यहां है कल वहां है, तो वो फ्री होता है, वो फ्री वेक्टर होता है, ठीक है। जैसे मान लिया position Vectors आप देते हैं किसी बॉडी का, ये एग्जाम्पल यहां पर आएगा, जैसे position Vectors, अभी हम बताएंगे position Vectors क्या होता है। position Vectors स्थित सदिश, स्थित, स्थित लिख दो, स्थित सदिश, स्थिति भी कह सकते हैं। तो ये पोजीशन वेक्टर कैसा है, वो फिक्स वेक्टर होता है, इसकी पोजीशन फिक्स रहती है, ठीक है। और दूसरा होता है फ्री वेक्टर या नॉन लोकलाइज कह सकते हैं, फ्री वेक्टर या नॉन लोकलाइज। तो इसको कहेंगे, नेक्स्ट है, इसी में लिख देते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है फ्री वेक्टर और non localised, non localised vector, मुक्त सदिश, हिंदी में कहा जाता है इसको मुक्त सदिश। देखिए, जिसका इनिशियल पॉइंट फिक्स ना हो, जैसे हम बात करें वेलोसिटी की, तो बॉडी कहां से कहां गई हमको नहीं मालूम, उधर से आ रही थी इधर निकल गई, तो वेलोसिटी एक इनिशियल पॉइंट उसका फिक्स नहीं होता है, इसलिए वो आपका नॉन लोकलाइज्ड है, ठीक है। अब एक बहुत अच्छी बात आती है position vector and displacement vector. ये टाइप नहीं है, टाइप्स इतने हो गए, ये टाइप नहीं कहेंगे, classification of vector. Vector vector ही है, उसकी पोजीशन के हिसाब से, उसकी स्थिति के हिसाब से हमने उनके नाम दे दिए। अब आता है position vector, position vector and displacement vector. देखो जरा ध्यान से समझिएगा, मैंने स्टार्टिंग में आपको लखनऊ भेजा था अपने यहां से, मैं कहां का हूं मैं नहीं बता रहा हूं। आप गलत दिशा में चले गए थे 60 किलोमीटर, तो पहुंच गए थे हरदोई। अभी हमको बताना पड़ेगा कि लखनऊ कहां से, किसी पॉइंट की, इसको कहते हैं स्थित सदिश, स्थित, स्थित सदिश, और यह है विस्थापन सदिश, विस्थापन सदिश। देखो अगर आपको इस पॉइंट की लोकेशन बताना है, ये लखनऊ है, इसकी लोकेशन बताना पड़ेगा, इसकी स्थिति बताना पड़ेगा, तो आपको केवल 60 किलोमीटर कहने से काम नहीं चलेगा, आपको एक ओरिजिन लेना पड़ेगा। ये ओरिजिन है जिसको कि मूल बिंदु कह सकते हैं, और आप कहेंगे OA जो है इसका पोजीशन वेक्टर है, यानी अगर हम कहें पोजीशन वेक्टर, शॉर्ट में पीवी लिख देते हैं, ऑफ ए, तो क्या है OA। यानी मैंने आपको बता दिया साहब 60 किलोमीटर कहां से, ओ से, जहां मैं रह रहा हूं, और इस दिशा में तब आप पहुंचेंगे, ठीक है। अब आपको मैं दूसरे सिटी बी पहुंचाना चाहता हूं यहीं से, तो मैं कहूंगा कि यहां से 100 किलोमीटर रायबरेली है, इधर चले जाओ इस दिशा में, तो ये पोजीशन वेक्टर हो जाएगा ए बी, ओ बी। तो जब हम पोजीशन वेक्टर ऑफ बी लिखेंगे तो आएगा ओ बी। हमको इनिशियल पॉइंट देना पड़ेगा कहां से, किस दिशा में। केवल मैं कहूं 100 किलोमीटर तो आप नहीं पहुंच सकते। और जो ए बी है इसको कहते हैं, ये है आपका डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। ए बी जो है वो जो वेक्टर है उसको कहते हैं displacement Vectors.
displacement vector. अब आप कहेंगे साहब इसकी वैल्यू कैसे निकाली जाए, देखो ध्यान से, हम यहां से चलना शुरू करिएगा, अभी वेक्टर एडिशन बताया जाएगा, ज्यादा समझ में आ जाएगा। यहां से चलिएगा और उधर जाइए जहां किसी का हेड जा रहा हो। अब आप कहेंगे यहां पहुंच गए, इसका हेड, जब इसके हेड पे पहुंचिए दूसरे के टेल पकड़ लीजिए, इसकी टेल पकड़ लीजिए और यहां पहुंच जाइए, और यहां पर दोनों के हेड लड़ने लगे तो आपका ओ ए प्लस ए बी बराबर ओ बी आएगा। ओ ए प्लस ए बी, ये वेक्टर हम ऐसे बार लगा देते हैं, is equal to O B आएगा। इसको चिंता मत करिएगा, ये वेक्टर एडिशन भी पढ़ाया जाएगा डिटेल में और समझ में आ जाएगा। तो यहां से ए बी की वैल्यू क्या आएगी, ये जो हम बार लगाते हैं ये वेक्टर है, शॉर्ट में ऐसे लिख देते हैं, is equal to O B minus O A, यानी position vector of B minus position vector of A. ये इंग्लिश में, हिंदी में भी यही लिखा जाएगा। तो यानी अगर आपको ए बी निकालना है तो पीवी ऑफ बी पहले लिखेंगे और फिर पीवी ऑफ ए लिखेंगे। जैसे मान कहीं पर आपको एल और एम का पोजीशन वेक्टर निकालना हो और एम एन एम एल निकालना हो तो position vector of L minus position vector of M लगाएंगे। तो ये वेक्टर का इंट्रोडक्शन है, इंट्रोडक्टिव पार्ट है। थोड़ा सा एक बार ध्यान से इनके नाम देख लीजिएगा, इनका जनरली यूज नहीं होता है। जब आप आगे पढ़ेंगे तो आई जे के का इस्तेमाल होगा, वेक्टर क्या होता है ये डेफिनेशंस का यूज नहीं होता है, लेकिन किसी कंपटीशन में जहाँ थ्योरी ज़्यादा आती है, नीट वगैरह में, जनरल कंपटीशन में, तो वहाँ पर ये आते हैं। Okay, next in the next video, thank you.